समर्थ क्लासेस के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे suchna sahayak का जो अपडेट है वो क्या अपडेट है। देखिए 21 जनवरी को पेपर हुआ था 2730 पदों के लिए, पदों की संख्या बढ़ गई 3415 हो चुकी। 1 जुलाई को आपका रिजल्ट आ चुका है जो बच्चे TYPING के लिए क्वालिफाई हुए हैं। अब बात आती है कि सर मार्क्स कब आएंगे, TYPING रूल्स कब आएंगे, कि हम जो TYPING के एग्जाम देंगे उनके रूल्स तो हमें पता हो। जो बच्चे क्वालिफाई हुए हैं वो बच्चे बोल रहे हैं कि सर हमें मार्क्स तो पता हुए हैं, और जो बच्चे क्वालिफाई नहीं हुए वो भी चाहते हैं कि हमें मार्क्स पता हो जिससे हम रिट्वीट लगा सकें या जो भी उनकी समस्याएं, कुल मिला के मार्क्स पता हो जाए और TYPING रूल्स पता चल जाए। तो इन्हीं बातों पे मैं चर्चा करने के लिए आपसे जुड़ा हूं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जो बच्चे क्वालिफाई हुए हैं वो देखो, ये वीडियो आज मैंने अपलोड किया है, suchna sahayak typing घर बैठे कैसे सीखनी है TYPING, सीखने से सिलेक्शन तक का सफर, 20 वर्ड्स पर मिनट आपको केवल और केवल प्राप्त करनी है। क्या TYPING रूल्स रहेंगे, क्या कीबोर्ड डिटेल रहेगी, वहां पर कौन सा कीबोर्ड डिटेल मिलेगा, तो ये वीडियो मैं आज डाल चुका हूं। आप यूट्यूब पे जाएं और इसे देख सकते हैं। बाकी मैं आई बटन पे भी इसे डाल दूंगा। चलिए, आज का जो मुद्दा है वो मुद्दा है रिजल्ट कब तक आएगा, TYPING रूल्स कब तक आएंगे। तो देखो, मनोज मीणा जी ने आठ जुलाई, 8 जुलाई को शाम को चार बज के उन्नीस मिनट पे एक ट्वीट किया था, जिसमें बोलते हैं कि बोर्ड अध्यक्ष alokraj जी आपसे निवेदन है, suchna sahayak भर्ती परीक्षा के परिणाम को जारी हुए तकरीबन एक सप्ताह से अधिक का समय हो चुका, लेकिन बोर्ड द्वारा अभी तक छात्रों द्वारा अर्जित अंक जारी नहीं किए हैं। जल्द से जल्द अर्जित अंक जारी किए जाएं। suchna sahayak 2023 के TYPING परीक्षा के लिए दिशा निर्देश भी जारी करें। आईए 2018 की तर्ज पर विस्तृत दिशा निर्देश व मॉक टेस्ट जारी किया जाए, जिससे छात्रों को TYPING की तैयारी करने में सहूलियत हो। मॉक टेस्ट के सॉफ्टवेयर को भी बोर्ड द्वारा अपलोड किया जाए, जिससे छात्रों को समय रहते सॉफ्टवेयर के बारे में जानकारी मिल सके। हैशटैग मनोज मीणा, मनोज मीणा। ये मनोज मीणा जी ने ट्वीट किया था आज 8 जुलाई को शाम को चार बज के उन्नीस मिनट पर। उसके रिप्लाई में आलोक रा-, सॉरी मनोज मीणा जी ने ही वापस रिप्लाई किया है क्या कि suchna sahayak भर्ती में Score card के संदर्भ में बोर्ड अध्यक्ष alokraj जी से बात हुई है। उनका कहना है Score card अभी जारी नहीं किए जाएंगे। आपकी काम की बात जो आती है वो ये है कि अभी Score card जारी नहीं किए जाएंगे, जैसा कि high court LDC high court system assistant में होता है। हालांकि उसमें ऐसा होता है जो बच्चे TYPING के लिए क्वालिफाई कर जाते हैं उन बच्चों के मार्क्स जारी नहीं किए जाते, जो बच्चे TYPING के लिए एलिजिबल या क्वालिफाई नहीं होते केवल और केवल उनके मार्क्स जारी किए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर ये स्थिति इन्होंने अभी नहीं बताई है। फिलहाल के लिए यही है कि जो बच्चे क्वालिफाई हुए हैं और जो बच्चे क्वालिफाई नहीं हुए किसी के भी मार्क्स जारी नहीं किए जाएंगे। फिर इन्होंने क्या लिखा है बाद में नेक्स्ट, ये बाद में नेक्स्ट अपना बोलते हैं सभी साथी TYPING टेस्ट की तैयारी करें। सॉफ्टवेयर की गाइडलाइन जो पहले थी उनसे मिलती जुलती रहेगी, बाकी जल्दी नई गाइडलाइन भी जारी कर दी जाएगी। ये मनोज मीणा जी ने ट्वीट किया है 8 जुलाई, मतलब आज रात को नौ बज के ग्यारह मिनट पर। ठीक है, तो अगर इससे हम निष्कर्ष निकालें तो देखो 7 क्वेश्चन डिलीट हुए थे, सबको पता है, 7 क्वेश्चन डिलीट हुए, रह गए हमारे 143 क्वेश्चन। ठीक है, अब मार्क्स आपको पता नहीं है। ठीक है, तो मार्क्स पता करना इजी है बच्चों, फाइनल आंसर की से आप खुद भी देख सकते हो, इतने तो अपन समझदार हैं, मैच्योर हैं, तो फाइनल आंसर की से हम चेक कर सकते हैं। 7 क्वेश्चन डिलीट हो गए तो टोटल 143 क्वेश्चन बचते हैं, 2 क्वेश्चन आपके आंसर चेंज हुए हैं फाइनल आंसर की में, तो आप उससे मार्क्स अपने देख लीजिएगा। ठीक बात है, तो ये था मार्क्स को लेके अपडेट, और आप वो वाला जो वीडियो है जो मैंने आज अपलोड किया है उसे जरूर देखिएगा। TYPING आपकी बिल्कुल अच्छे से कर देगा। किसी भी तरह का आपको कोई भी दिक्कत है आईए से रिलेटेड या किसी भी एग्जाम से रिलेटेड, तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं eight double one double two double one three six nine. और सुनिए, 9 तारीख 9 जुलाई से हमारे चैनल पर क्या आएंगे, short notes video, short notes के वीडियो अपलोड किए जाएंगे, जहां पर आप 1 से 1.5 घंटे के टॉपिक को 15 से 20 मिनट में समझने की कोशिश करेंगे, जिससे हमारा एग्जाम रहते टाइमिंग बचे और हम इजीली सब चीज़ों का सार कर पाएं, समरी याद कर पाएं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye, take care.